दोस्तों बर्ती टेक्नोलोजी से हमें आज पूरी दुनिया छोटी लगने लगी है पर आज भी कहीं ऐसी जगह है जो रहस्य और रोमांज के साथ-साथ पूरी दुनिया से अलग थलग पड़ी है और इन ही जगहों में से एक है चिलो देशखा इस्टर आइलेंड और आज की वीडियो में हम आपको इसी आइलेंड के रहस्य के बारे में बताने जा रहे हैं तो दोस्तों बने रही है वीडियो के अंतक और हाँ दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथी बेल आइकन को भी प्रेस कर दे जिसे की इस त क्षेत्र का 1888 में चिली में विले किया गया था, 1722 में जब इस आइलेंड की खूज हुई तब यहां कुछ ऐसा मिला जिसने लोगों को हेडान करके रख दिया, दरसल इसकी वज़ा यहां पर मौजूद मुर्तियां थी, जिसका केवल सर बना हुआ था, सब सोच में पढ़ ग जाने के बाब जूद इन में छोटी मोटी खरोजों के अलावा कोई नुक्सा नहीं पहुंचता, इस दूई पर कई रहसे में मुर्तियों का वजन तक्रीवन 100 टन है, और लंबाई तक्रीवन 30-40 फीट, इन मुर्तियों को बनाने में जिन पथरों का इस्तिमाल किया गया थ वह किसी जौला मुखी के ठंडे लावे से ही बन सकते थे, तो आखिर ऐसे पथरों को यहां लाया कैसे गया होगा, और ऐसी विरान जगों पर इन मुर्तियों को आखिर क्यों बनाया गया होगा, वैग्यानिकों ने जब इस जगह पर खुदाई की, तो वो और भी अचंबि क्योंकि इसके खुदाई पर मुर्तियों के सर के नीचे इसके शरीर भी पाए गया, जो काफी आस्चेरे की बात है, कि आखिर इसके शरीर को मिट्टी के अंदर दवाकर क्यों रखा गया होगा, वैग्यानिक जैसे जैसे रहस्य को सुलझाने में लगे हुए थे, उनके साम चीन एजिया से संबंद रखते थे, यहाँ पर कुछ ऐसी मुर्तियां हैं जिनका पीठ संबुद्र की तरफ है, और सायद इसके पीछे का कारण यह था, कि यह मुर्तिया ग्रामिन लोगों को सनरक्षन देती है, इस दूइपर एक अदूइतिय मुर्ती है, और यह एक मात् दूकु तुली है, वैसे सबसे रहस्यमाई बात यह है, कि उस समय ऐसे विसालकाय पत्थरों को लाया कैसे गया होगा, मुर्तियों को एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर कैसे ले जाया गया होगा, वैसे दोस्तों, भले ही आज हम लोग टेकनोलोजी में बहुत आगे और अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ सेयर करें, आपका केमती वक्त देने के लिए धन्यवाद,